हेलो बच्चों, लेट्स रीड द क्वेश्चन। बच्चों असर्शन रीजन टाइप क्वेश्चन है। पहले हम चेक करेंगे क्या दोनों स्टेटमेंट करेक्ट है। अगर दोनों करेक्ट है तो क्या रीजन जो है करेक्ट एक्सप्लेनेशन है असर्शन का। तो बच्चों असर्शन में कह रहा है a molecule having a molecule containing chiral carbon must be non superimposable on its mirror image. Okay बच्चों देखो यहाँ पर दो तीन चीजें समझने की है बच्चों। पहली बात तो ये कह रहा है कि कायरल कार्बन, ओके बच्चों कायरल कार्बन ऐसा कार्बन होता है जिसके चार सिंगल बॉन्ड होंगे और सभी बॉन्ड्स पे क्या लगा होगा बच्चों, मतलब डिफरेंट ग्रुप्स होंगे, चारों ग्रुप्स डिफरेंट यहाँ पर होंगे। अगर कोई दो भी सेम हो गए ना बच्चों तो वो कायरल नहीं रहेगा। ओके बच्चों, ये कह रहा है must be non superimposable on its mirror image. जो कंपाउंड्स नॉन सुपर इम्पोजेबल होते हैं ना बच्चों अपनी मिरर इमेज पे, ओके बच्चों, ऐसे कंपाउंड्स को हम कहते हैं ऑप्टिकली एक्टिव कंपाउंड्स। कैसे कंपाउंड्स कहते हैं? ऑप्टिकली एक्टिव कंपाउंड्स। और ऑप्टिकली एक्टिव कंपाउंड्स में कायरल कार्बन होता है बच्चों, ओके। लेकिन उसके अलावा इनकी जो मेन कंडीशन होती है वो होती है बच्चों कि सिमेट्री एलिमेंट यहाँ पर ना हो बच्चों, ओके, ना तो कोई प्लेन ऑफ सिमेट्री यहाँ पर होना चाहिए बच्चों, ओके बच्चों, ऐसा कोई प्लेन नहीं होना चाहिए जो आपके कंपाउंड को दो इक्वल हाफ्स में डिवाइड करे और दोनों इक्वल हाफ क्या हो बच्चों, एक दूसरे की मिरर इमेज हो, ओके। और ना ही वहाँ पर कोई सेंटर ऑफ सिमेट्री होना चाहिए, ओके बच्चों। सेंटर ऑफ सिमेट्री ऐसा सेंटर होता है जिसमें आगे पीछे मूव करने से सेम ग्रुप मिलते हैं, जैसे इधर भी ये मिल जाए, इधर भी ये मिल जाए, इधर गए तो बी मिला, और अगर इधर भी बी मिल गया तो सेंटर ऑफ सिमेट्री है ये, ओके, ये सेंटर, अगर सी मिला तो नहीं है, ओके बच्चों। तो दोनों में से कोई एक भी प्रेजेंट हुआ तो कंपाउंड ऑप्टिकली इनएक्टिव हो जाएगा। अब ओके, तो जैसे भाई ये कार ये कंपाउंड है, जैसे बच्चों लैक्टिक एसिड की अगर हम बात करें, ओके, क्या है बच्चों, ये लैक्टिक एसिड है बच्चों। तो ये, ये आपका ऑप्टिकली एक्टिव होता है क्योंकि इसके पास में एक कायरल कार्बन है बच्चों, चारों ग्रुप डिफरेंट है यहाँ पर, ओके बच्चों, क्या है, चारों ग्रुप डिफरेंट है, और ना ही इसमें कोई प्लेन ऑफ सिमेट्री है, ना ही कोई सेंटर ऑफ सिमेट्री यहाँ पर होगा बच्चों, ओके। तो ये कैसा होगा, ऑप्टिकली एक्टिव होगा। लेकिन अगर हम इस कंपाउंड की बात करें सी एच थ्री, ये फिशर प्रोजेक्शन में हम इसको लिख रहे हैं H H O H O H. अब यहाँ पर देखो बच्चों, ये वाला कार्बन कायरल है बच्चों, चारों ग्रुप डिफरेंट है, methyl group, hydrogen, O H, और नीचे ये वाला ग्रुप, ऐसे ये वाला भी कायरल है बच्चों, ओके। ये रहे बच्चों चार चार, यहाँ ये चारों ग्रुप डिफरेंट है बच्चों, लेकिन फिर भी ऑप्टिकली इनएक्टिव है क्योंकि इसमें क्या है बच्चों, प्लेन ओ सिमेट्री प्रेजेंट है। क्या है बच्चों, प्लेन ओ सिमेट्री इसमें प्रेजेंट है, तो ये कंपाउंड कैसा होगा, ऑप्टिकली इनएक्टिव होगा। मतलब इसकी जो मिरर इमेज होगी ना बच्चों, वो उस पर सुपर इंपोज कर जाएगा बच्चों, ऐसा नहीं कि इसकी नॉन सुपर इम्पोजेबल मिरर इमेज आएगी। देखो ऑप्टिकली एक्टिव कंपाउंड वो होते हैं जो क्या करते हैं कि प्लेन, जब प्लेन पोलराइज्ड लाइट इनसे पास करती है ना, तो ये उसके प्लेन को रोटेट कर देते हैं। क्या कर देते हैं बच्चों, रोटेट कर देते हैं, ओके, चाहे राइट, राइट में करे चाहे लेफ्ट में करे। तो यहाँ पर देखो इनका होता क्या है बच्चों, इनकी ये जैसे भाई यहाँ से ऑप्टिकली एक्टिव है भाई कह सकते हैं, यहाँ से भी इसको कह सकते हैं ऑप्टिकली एक्टिव है, लेकिन बच्चों इनकी जो वो होगी ना बच्चों ऑप्टिकल एक्टिविटी, वो एकदम ऑपोजिट होगी। मान लो प्लेन पोलराइज्ड लाइट आ रही है बच्चों, ये आ रही थी बच्चों, जब इस कायरल सेंटर से पास कर रही है बच्चों, तो मान लो इसने इसको इधर इस साइड रोटेट कर दिया, लेकिन जब फिर इससे पास करेगी तो फिर से इस साइड रोटेट कर देगा बच्चों, ओके, फिर से क्या कर देगा इस साइड। तो यहाँ से जो आपकी प्लेन पोलराइज्ड लाइट है वो अनडिफ्लेक्टेड जाएगी बच्चों, ओके। ओवरऑल तो क्या है, कंपाउंड ऑप्टिकली इनएक्टिव रहेगा, ओके बच्चों, क्योंकि इसको बोलते हैं कि ड्यू टू इंटरनल कंपेंसेशन ये क्या हो गया बच्चों, ऑप्टिकली इनएक्टिव हो गया बच्चों। तो पहली स्टेटमेंट तो आपकी इनकरेक्ट हो जाएगी कि जहाँ पर आपके पास में कायरल कार्बन होते हैं वो नॉन सुपर इम्पोजिबल होते हैं अपनी मिरर इमेज पर, मतलब वो ऑप्टिकली एक्टिव होते हैं। तो एजर्शन तो इनकरेक्ट है बच्चों।
फिर इसमें कह रहा है chiral carbon is bonded to four different atoms और ग्रुप्स। बिल्कुल सही बात है बच्चों, कायरल कार्बन की हमने बात करी है कि वो फोर डिफरेंट एटम्स या ग्रुप्स से बॉन्डेड होता है, तो ये स्टेटमेंट एकदम करेक्ट है। तो असर्शन इनकरेक्ट है, ओके बच्चों, लेकिन रीजन जो है करेक्ट है, so correct answer will be option four. I hope आपको एकदम क्लियर हो गया होगा। थैंक यू बच्चों।